आप सभी को मेरा प्रणाम हर्बल रेमिडी जे नेचर स्टेजर में आपका स्वागत है साथ ही आज बात करेंगे सहदेई की सहदेई भी कितना सुंदर परपल कलर आप देख रहे होंगे यह एक हर्बेशियस प्लांट है और महानोसदी है विभिन प्रकार के रोगों में इसक इसमें क्या करता है यह है एक्टिवीटी यह है लीवर रेमेडियेशन के माध्यम से और रेस्पायर्ट्री सिस्टम की स्ट्रेंग्टनिंग के माध्यम से करते हैं मित्रो सहदेवी यानि वर्नोनिया को सिन्ड्रिया यह एस्टइ्धरिसी फैमियली का प्लान्ट है और य Days Him and यह यह फ्लावर्ल इंक शो करता है उप्योग हैं वैसे तो यह पूरा प्लांट ही इस्तमाल किया जाता है पोस्दिये गुणों के लिए इसका पंचांग बना के हम लोग रख सकते हैं इसके अंदर जो पाए जाते हैं घटक उसमें सेस्कुटर्पीन एलकलॉइड फ्लेवनाइड और लूटियोल लूपियोलिन क्राइसो एरियोल बीटा सीटो सिटिरोल स्टिगमस्टिरोल पाए जाते हैं इसके अलवा कई मिनरल्स भी इसके अंदर पाए जाते हैं अब हम बात करें तो इसके गुणों की जो इसकी मूल होती है उसका हम चून बनाके रख सकते हैं वह जलोदर की एक समश्या हो जाती है जिसमें पेट के अंदर पानी भर जाता है जिसको ड्रोप्शी भी कहते हैं इसके निराकरण के लिए तीन ग्राम चून इसका हमें शैद के साथ दिन में दो बार लेना चाहिए एक मेने के अंदर चमतकारी प्रभाव से जलोदर की समश्या ठीक हो जाती है जलोदर की समश् इसके अलावा जो इसकी मूल होती है वह इंसोम्निया की समश्या को भी दूर करती है कई बार रात को सपने आते हैं हमें नीद नहीं आती है घबराट होती है तो ऐसे केसिज में क्या कर सकते हैं आप इसके जड़ को अपने तक्ये की नीचे रख लीजे आपको बहुत अच् इसी भी प्रकार के आपको सपने नहीं देखेंगे और आप साउंड स्लीप ले सकते हैं इसके जो फूल होते हैं यह जो आप देख रहे होंगे इनको आप फंट बनाके आखों की रेडनेस को दूर करने के लिए कंजंटिवाइस पीस की समश्या के निरा क्रण के लिए दो स इसका जो होल प्लांट का अगर आप डिकोक्षन बनाके सेवन करेंगे तो यह इम्मूनो मोडूलेटर का कारे करता है और आपके बदलते हुए मोसम में आपके बोड़ी की इम्मूनिटी को भी यह बढ़ाता है इसके अलावा इसका जो डिकोक्षन होता है वह अस्मरी या पत्री किसी भी प्रकार की पत्री हो उसमें बहुत अच्छा प्रभाव इसका देखा गया है आप इसको पांच ग्राम इसका पंचांग लेकर इसको डिकोक्षन बना लीजिए काड़ा बना लीजिए और इसको आप 150 ml दिन में दो से तीन बार पी सकते हैं बहुत अच्छा करता है उस पत्रोगों में इसके पत्तों का आप लेप लगा सकते हैं और साथ ही साथ पंचांग को भी आपको इसके साथ साथ पीते रहना चाहिए कई बार बार बुखार होता है मौसम बदलने के बाद रिकरेट फीवर इसको हम कहते हैं ऐसे रोगियों के लिए यह है सरीर से फसीने को निकालने वाला डायफरोटिक का कारे करता है पसीनी के माध्यम से सरीर से टॉक्सिंस को निकाल देता है और बार बार बुखार नहीं होता है पेट के अंदर विविन प्रकार के किर्मी हो जाते हैं उनके निराकरण के लिए भी आप इसको डिकोक्षिन बना कर पी सकते हैं यह किर्मी ना सकती है मलेरिया फीवर हो चाहे वाइरल फीवर हो चाहे बदलते हुए मोसम में इम्मूटी कम्प्रोमाइजिंग के कारण अगर कोई फीवर हो उसके इसमें भी आप इसको काड़ा बना कर दे सकते हैं बहुत अच्छा कार्य करता है मुख रोग हो तो इसका डिकॉक्षन से आपको ला कीजिए मुख से आने वाली जो दुर्गंध है या आपके गम बिलीडिंग की अगर समश्या है उसमें भी बहुत अच्छा कार्य करता है आपका तनाव को ये रिलीव करता है सेडेटिव का ये कार्य करता है कई बार क्या होता है कि पित्त के ज्यादा बढ़ जाने के कारण या वात्पित और कफ तीनों में बैलेंस ना होने के कारण टूमर भी बनने की प्रकिरिया स्टार्ट हो जाती है तो इसकी जो एंटी कई बार पेन भी होता है तो ये एनल्जैसिक का कारिया भी करता है तो टूमर में होने वाले पेन और टूमर के निराकरण के लिए इसको आप डिकोक्षन भी पीजिए को लगाईए भी इसके लेप को आपको पूरे प्लांट का पंचांका आप लेप बना कर भी लगा सकते ह है और इसको डिकोक्षन बना कर भी पी सकते हैं साथियों ध्यान रखना है इसके अंदर एंटी कोलीन एस्ट्रेज अक्टिविटी होती है जिससे यह बॉडी में धेरे-धेरे ऐसी टाइल कोलीन के लेवल को बढ़ा देता है तो कुछ नीरोडी जन्रेटी डिसीजिज ऐसी कर कि परकिंसन डिसीज भी नीरोडी जन्रेटी डिसीज के अंदर आती है तो उसमें ऐसी टाइल कोलीन का लेवल पहले से बढ़ा हुआ होता है तो ऐसे पेसेंट्स को इसको नहीं देना चाहिए और यह साइंटिफिक इंफॉर्मेशन आपको पसंद आए तो लाइक से सब् और इनी बातों के साथ फिर मैं आप से अलवेदा लेता हूं आप सभी का धन्यवाद प्रणाम नमस्कार